नमस्कार मेरी सोल फैमिली, कैसे हैं आप? तो आइए आज हम अपनी इंटरेस्टिंग सी सीरीज़ शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है आत्मा से परमात्मा तक। जैसा कि इस नाम से ही पता चल रहा है, मैं बात करने जा रही हूँ सोल की, आत्मा की, स्पिरिट की, अपनी सोल जर्नी की। पर कुछ भी शुरू करने से पहले एक बात कहना चाहूँगी कि अगर आप मुझे सुन रहे हैं तो ये बाय चांस नहीं है, ये कोई कोइंसिडेंस नहीं है। आप डिस्टाइन थे मुझे सुनने के। ये मैसेज आप तक पहुँचने के लिए था, सिर्फ आपके लिए ही है, इसलिए आप इसे सुन पा रहे हैं। तो आइए सबसे पहले जानते हैं कि आखिर ये आत्मा होती क्या है, जिसकी बात हम करते हैं कि आत्मा अमर है, वो आत्मा आखिर है क्या? अगर मैं आपसे पूछूँ कि आप कौन हैं, या अगर मुझसे कोई पूछे कि मैं कौन हूँ, तो मेरा जवाब होगा कि मैं निधि बख्शी हूँ, और ये इंट्रोडक्शन बिल्कुल ठीक भी है। लेकिन इस समय, इस दुनिया में, इस शरीर में मैं निधि बख्शी हूँ, लेकिन जब हम मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं, हम ये शरीर छोड़ देते हैं, तब हम एक सोल, एक स्पिरिट बन जाते हैं और हम परम धाम की ओर निकल पड़ते हैं, वहाँ जाते हैं और फिर वापस इस धरती पर आते हैं। ये चक्र चलता रहता है क्योंकि हम सब अपनी सोल जर्नी पर हैं, किसी मिशन पर हैं, और जब हमारा मिशन सक्सेसफुल हो जाता है तब हमारा इस धरती पर आना जाना बंद हो जाता है। इस सोल मिशन, सोल जर्नी के बारे में भी हम धीरे-धीरे आगे आने वाले एपिसोड्स में बात करेंगे, पर अभी मैं थोड़ा सा आपको ब्रीफिंग दे रही हूँ। अ, कई बार ये साइंटिस्ट और डॉक्टर्स ने इस पे एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश भी की कि आखिर सोल जो हमें एनर्जी दे रही है, जिसकी वजह से हम जीवित हैं, वो दिखने में कैसी है। इसके लिए एक बहुत ही फेमस एक्सपेरिमेंट जो हुआ था, अ, वो था कि एक व्यक्ति जो बहुत मृत्यु के करीब था, उसको लेके डॉक्टर्स ने और साइंटिस्ट ने एक एक्सपेरिमेंट किया कि उस व्यक्ति के ऊपर नज़र रखी, उसकी सारी मशीन्स पर नज़र रखी, दरवाज़ा बिल्कुल बंद कर दिया गया। और जब उस इंसान की कुछ सेकंड्स बाकी थे उसकी मृत्यु में, तो बहुत ध्यान से सब उसको देख रहे थे। उस व्यक्ति ने अपनी सांस छोड़ दी, उसकी सारी ऑक्सीजन मशीन्स और जो कुछ भी चल रहा था सब एकदम बंद हो गया और एक टक से आवाज़ आई और खिड़की का शीशा टूट गया। उस व्यक्ति में अब ना जान थी ना उसकी साँसें चल रही थीं और वो मृत घोषित कर दिया गया। लेकिन उस टूटे कांच से ये समझ में आया कि हमारी सोल की स्पीड बहुत तेज़ होती है और जब हम मृत्यु को प्राप्त होते हैं तो हमारी सोल शरीर से एकदम निकलकर बाहर हो जाती है।
तो ये बहुत स्ट्रेंज बात थी सबके लिए कि इतने एक्सपेरिमेंट के बाद भी कुछ समझ नहीं आ पाया कि आखिर वो सोल दिखने में कैसी है, क्योंकि ये सब भगवान का बनाया गया है और हम किसी ज़ोर ज़बरदस्ती से इन चीज़ों को ढूंढ नहीं सकते। अब जब भगवान की बात आती है तो हम सोचते हैं कि भगवान कैसे होंगे, वो ऊपर वाला ईश्वर अल्लाह आखिर दिखने में कैसे हैं? क्या सोल्स जो ऊपर रहती हैं, जो स्पिरिट्स हैं, वो हमें बता सकती हैं कि भगवान दिखने में कैसे हैं? तो सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि जो ऊपर वाला है, जो DIVINE है, वो सिर्फ एक है। ये सब हम सबको पता है, गॉड इज़ वन। लेकिन हमने अपने अपने रिलीजन के हिसाब से उनको रूप और नाम दे दिया है, क्योंकि जो इंसानी बुद्धि होती है ना, उसको एक हम्म, सबूत की ज़रूरत होती है और सबूत के तौर पे हमने मूर्तियाँ खड़ी कर दी, चित्र बना दिए, पोस्टर्स बना दिए। लेकिन जो असलियत है, जो सच्चाई है, वो सिर्फ इतनी है कि भगवान निराकार हैं, उनका कोई आकार नहीं है। बस यूँ समझ लीजिए कि वो चमकती हुई लाइट हैं और उस लाइट के ही हम पार्ट हैं और वही लाइट हम सब के अंदर आत्मा के स्वरूप में है और वही लाइट जब निकल जाती है तो हम मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं। तो माय डियर सोल फैमिली, उस हिसाब से हम सब सोल्स हैं और एक फैमिली हैं और इसीलिए मैंने आपको ये नाम दिया है कि आप सभी मेरी सोल फैमिली हैं। तो चलिए सीरीज़ को आगे बढ़ाते हैं और इस सीरीज़ में मैं कहानियों के थ्रू आपको बताने की कोशिश करूँगी और आज जो कहानी की शुरुआत कर रही हूँ उसका रेफरेंस मैंने लिया है इस बुक से जिसका नाम है the laws of the spirit world by Khorshed Bhawnagri ji, या कह सकते हैं जीव आत्मा जगत के नियम। इस बुक में spirit world में क्या-क्या होता है, क्या है, वो सारी बातें हैं। और बुक को शुरू करने से पहले बस आज मैं थोड़ा सा रेफरेंस, थोड़ा सा ब्रीफिंग दूंगी कि इस बुक में क्या है। तो खुर्शीद भावनगरी जी एक महिला थी जो मुंबई में रहती थीं और इनके दो बेटे थे और बहुत यंग एज में दोनों बेटे कार एक्सीडेंट में एक्सपायर हो गए थे। अब जिस माँ के दो बच्चे, सिर्फ जो दो ही थे, वो एक साथ चले गए हों एंड वो भी इतनी यंग एज में, तो उस उन पेरेंट्स पे क्या बीतेगी ये तो सोचने वाली बात है। तो यहाँ पेरेंट्स का भी रो रो के बुरा हाल हो गया था और वहाँ जब ये दोनों बेटे spirit world में पहुँच गए थे तो ये भी बहुत दुखी थे कि हमें हमारे माँ बाप जो अकेले रह गए हैं, उनके लिए हमें बहुत दुख है और उन तक हमें ये बात पहुंचानी है कि हम खुश हैं इस spirit world में आकर। तो वो नीचे आके उन्होंने अपनी माता जी को उस spirit world के बारे में वहाँ की बातें बताईं और कहा कि आप एक किताब लिखिए ताकि आपकी दुनिया के लोग ये जान सकें कि spirit world में वहाँ पर क्या-क्या होता है, भगवान क्या चीज़ पसंद करते हैं, क्या नहीं पसंद करते, और आपकी दुनिया हमारी दुनिया से अलग कैसे है और आप उस दुनिया में हमेशा के लिए कैसे आ सकते हैं। ऐसे बहुत सारे जवाब उन्होंने अपनी माता जी को दिए। तो आगे आने वाले एपिसोड्स में आ, मैं इसी बुक से कई चीज़ें आपको बताऊंगी। आ, ये बुक आपको डिजिटली अवेलेबल है ऑनलाइन, हिंदी इंग्लिश दोनों में है, आप वहाँ से ख़रीद भी सकते हैं, डायरेक्टली ऑनलाइन पढ़ भी सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास समय की कमी है तो मैं हूँ ना, <laughs> मैं इस बुक के कई सारी चीज़ें कवर करने वाली हूँ। तो सुनते रहिएगा, बने रहिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ें आपको समझ में आएंगी, सुनने को मिलेंगी। तो नेक्स्ट एपिसोड में हम ये कहानी बढ़ाएंगे आगे कि आखिर जब खुर्शीद भावनगरी जी के जो दो बेटे थे जो एक्सपायर हुए, उनकी मृत्यु से एक दिन पहले क्या हुआ था। इस कहानी को हम इस तरह से शुरू करेंगे और फिर आगे बढ़ते जाएंगे। तो यूं ही बने रहिएगा, अगली बार फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।